हेलो बच्चों आप सभी कैसे हैं आसा करती हूँ अच्छे होंगे मस्त होंगे और स्वस्त होंगे तो भई बोर्ट सीरीज जो हमारा मिशन 2023 जो चल रहा है तो उसकी तैयारे में आप सभी लगे हुए होंगे आसा करती हूँ और मेरे साथ आप भी मज़ेदार ले करके पढ़ रहे होगे लेकिन अभी आप टैंशन में मत हो तो यह निकि आप टैंशन लोगे तो जो पढ़ भी रहे होगे वो आप क्या करोगे दिमाग से भूल जाओगे ठीक है तो आपको क्या करना है सिर्फ रिवाइस करना है आप दिमाग में बस यह बठा के रखो कि आप पढ़ चुके हो सिर्फ आपको रिवाइस करना है और जो लोग नहीं पढ़े है वो मेरे साथ आ करके पढ़ते जाएंगे बुक खोलते जाएंगे कि इसकी इसकी बात में हो रही है तो बैस स्टार्ट करते हैं जो हमार आज का सेशन होने वाला है क्योंकि 36 गर बोड का एक्जाम है और बोड एक्जाम के इसा होता आप सभी को पता ही है तो स्टार्ट करते हैं हमारे मैं जादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगी क्योंकि कक्षा बारवी जी विज्ञान आपको डाइगरम बनाना इसको आपको फ् क्योंकि आपको बता दिया है कौन सा माधा प्रजनर अंग के बारे में तो आज के सिरीज में हम क्या से पढ़ेंगे वही आपका बलाजी वाला टीचर वाला दिमाग लगा लो वही माडम क्या बताने वाली है डाइगरम और क्या बताने वाली है फ्लोचार्ड और क्या बताने वाली है तीसरा पॉइंट वाइस लिखने का तरीका चुकि एक्जामपल इसमें नहीं है तो अभी हम एक्जामपल नहें लिखने वाले सीरी से स्टार्ट करेंगे अपने कक्षा बार्वी के जी विग्यान और जो की है 36 गर बोर्ड का एक्जाम ठीक है तो टेंशन मतलो आपके 70 मक्स कहीं नहीं गए हैं आप सिर्फ और सिर्फ रिवाइस करते जो और पढ़ते जो यदि आपको लगता है इसका इसका डीटेल जाना है तो आपको मेरे अप्लिकेशन में जाना पड़ेगा हमारे आप अभिप्षय अप्लिकेशन डाउनलोड करेंगे और फटाफट वहाँ से पूरा का पूरा चीज लिख करके याद कर सकते हैं तो स्टार्ट करते हैं हमारा यह जो मिशन 2023 है जुसका टॉपिक है क्या नर जनन तंत्र के बारे में चलिए भाई स्टार्ट करें हैं हम हमारा वह उनिट फर्स्ट का तीन अंक को जो प्रश्टह उसके उपर हम बात करने वा रहे हैं तो इसी जनन चेप्टर से ही कोशन आने वाले हैं सारे के सारे जनन से आने वाले हैं इतना तो तो याद रखो नमांकित आरेख बनाकर निम्न भागों का एक एक कारे लिखने जो कि आये है 20 में और 22 में यानिकि 2020 और 2022 में यह प्रश्ण आ चुका है तो 23 में आने के संभावना भी है अहां पर चलिए ऐसा मत करना ऐसा मत सोचना कि 20 में आया मैं 21 में इसा अप्तिमाद बिल्कुल भी लगा क्योंकि in board exam में कुछ भी हो सकता है कुछ भी ठीक है तो आप याद रहो गी ऐसे question आ गया तो आपको कैसे है उसको कैसे वहां पर begunacam बना बना करकि कैसे answer- Eco be Creek को dukungर। त obail का ऑक यहां पर दहाए ठीक है एक प्रेश्ण और आया था जो मैं अथवा में करकर एक और बताना चाहती थी क्या कि नमांकित आरेख बना कर किसका नर्जनन तंत्र का लेकिन कारे के जगह में यह तीन कारे को छोड़कर प्रोस्टेट ग्रंथी अधी व्रिशन के बारे में भी दिया हुआ है तो यह दोनों ही प्रेश्ण अत्वा में आ सकते हैं इसलिए मैं पाचों को एक साथ लिख दी हूँ क्योंकि डियागराम बना के हम सारे चीजों को समझाने वाले हैं तीसरा प्रेश्ण को और बन सकता है कि आपका नर्जनन तंत्र का डियागराम बना कर यानि कि चित्र बना करके आप उसको समझाए यह भी फाइफ मांक का कुश्ण बनता है तो आप फाइफ अंक को जाने आपको नहीं देना है भी साथ आपके पास ओन नोट है वही है यह आपका पांच अंक ठीक है evidence नथ टी करते हैं हमारा यह जो पूरुष जनन तंत्र इसके बारे में थोड़ा समझते ही क्या है तो यहां पर अगर मैं इसको डागराम बनाते जाओंगे तो थोड़ा सा यह क्या हो जाएगा लंबा बन जाएगा इसलिए मैं यहां पर एक डागराम बना करके आप लोगों के लिए र तो कि अगर यह क्या है हम 3-D image डाल के रहें 3-D image किसलिए है, क्योंकि आपको इस तरीके से जो आपका नर्जनन्तंत्र होता है वो इस तरीके से दिखाई देता है, अगर आपको नाम नहीं दिख रहा है कोई दिक्कत निया मैं आपको पूरा diagram बना करके, नाम दिखाने वाली ह दिखा रही हो कि अगर मतलब यह मतलब में जो चीज है आपको इसी तरीके से आगर हो तो एकदम ऐसे समझो कि original चीजे है ठीक है original कुछ इसी प्रकार से आपका diagram दिखाई देता है अगर अंदर को ध्यान से देखोगे तो तो यह आपका क्या दिखाई दे रहा है आपको दिखाई देगा bladder wash difference दिखाई देगा यहाँ पर ठीक है color change कर लेते हैं यह आपका wash difference है यह panis पूरा पूरा भाग panis है अंदर में urethra होता है यह उपर यह पूरा glance बना हुआ है इसको हम कहते हैं पूरा भाग को testis कहते हैं main काम आपका testis का ही होने वाला है सिर्फ diagram देखे पूरा चीज हम बात करेंगे एक चीज के बारे में ठीक है यह आपका epididemic है इसको बहुत ह अधिवरिशन की हम बात करेंगे यह आपका क्या है प्रोस्टेट ग्रंती है अभी चित्र में सब कुछ देखोगे प्रोस्टेट ग्रंती जैमिनल वैसिकल के बारे में यह सारा जो चीज है देखो ऐसा होगा लेकिन जब आप चित्र बनाओगे तो ऐसा मत बनाना आप कैसा बनाओगे आप बनाने वाले हो इस तरीके से दिखाती हूं मैं आप लोगों को कैसा बनाओगे इस तरीके से डाइग्राम आप बनाने वाले हो ठीक है आप कैसे बनाओगे क्या है यह सारी चीज़े अभी हम देखने वाले हैं सबसे पहला आप इधर ध्यान दो यह आपका क क्या है पुरुस यानि की पुरुस का नर जनन तंत्र भी बोल सकते या पुरुस जनन तंत्र भी बात करेंगा अब पुरुस जनन तंत्र में क्या करता है तो जैसे कि हमने फीमेल पर पढ़ा था आप लोगों को याद होगा फीमेल में हमने क्या पढ़ा था कि मादा युगमक का निर्मान करता है और इसमें किसका निर्मान होगा नर्युगमक कौन है सुक्राणू है कौन है बिटा सुक्राणू यानि कि इस्पम है भाई ठीक है तो नर्युगमक कौन है इसमें इस्पम है यानि कि सुक्राणू है तो सुक्राणू तो चलो ठीक है इसमें बनने वाला है यही इसका main कार है तो आप बात करेंगे हम flow chart की बात करेंगे कि भाई flow chart में क्या के चीज़े आपको लिखनी है तो flow chart में आप सबसे पहले सेम जैसा आपने माधा के लिए किया था सेम आप किसके लिए करने वाले हो नर के लिए करने वाले हो तो बहू फ्रोचाट बना दो उसमें क्या दिक्द है passar हम बना देंगे क्या एक फ्रोचाट बनाने वाले हैं फ्रोचाट में एक line लिएगे देखो सबसे पहले आप क्या लिखोगेे नर लिखोगे नर जनन तंत्र लिख लो ठीक है नर जनन तंत्र लिख लिए अब क्या भाई एक लाइन खीच लो ये भी हमने लाइन खीच लिया अब क्या कौन सा लाइन खीच होगे हम दो लाइन खीच लेते हैं चलो ये दो लाइन खीच लिया हमने फिर क्या करोगे एक एरो यह हमने सीधा कर लिया ठीक है अब क्या करेंगे भई हम एक लाइन इधर से खीच लेते हैं एक एरो इधर बना लेते हैं और दूसरा एरो हम इधर बना लेते हैं दो एरो हो गया तो ना जनन तंत्र के मुख्य दो भाग होते हैं पहला भाग जो है जिसको हम प्राथमिक अंग दूसरा क्या लिखोगे दीतियक जनन अंग हो गया ऐसा बनाओगे फ्लोचार्ट इसमें क्योंकि फ्लोचार्ट यहां पर बनेगा पाच अंग के सारे प्रेश्ट में आप ज्यादा कोशिश करें फ्लोचार्ट बनाने का और उसी के ऊपर में ही सारे कुछ लिख दीजिए ता प्राथ्मिक जनन अंग इसमें क्या होगा बही प्राथ्मिक जनन अंग होता है क्या टेस्टिस यानिकी व्रिशन ठीक है प्राथ्मिक जनन अंग क्या है इसमें व्रिशन होता है ठीक है अब दूसरा है द्वितियक जनन अंग की अगर हम बात करें तो इसमें व्रिशन के ब वाहक आप लिख दोगे, फिर क्या है, चलो भाई, अधी वरिशन, ठीक है, अधी वरिशन, सबसे उपर में आप एक और लिख सकते हो, इस क्रोटन जो कि इसी में आ जाएगा, लिखने की जुरूत है निया से, शुक्र वाहक हो गया, अधी वरिशन हो गया, शुक्र, शुक्र वाहनी, ठीक है, शुक्र वाहनी, शुक्र वाहक यानि की वासा इफ्रेंसिया, ठीक है, अधी वरिशन, एपिडाइडमीस, ठीक है, शुक्र है नि, अधर नाम लिखी हो, उपको दिखा देती हो, ठीक है, शुक्र वाहनी जिसको हम कहते हैं, वासा इफ्रेंसिया कहते हैं, ठीक है, next जो आता है, जिसको हम क्या कहेंगे, seminal vesicle, यानि की शुक्राश है, क्या आपका? शुक्राश है, ठीक है, शुक्राश है, घृच्छ है, ग्रन्थी है, देन आता है, आपका prostate, ग्रन्थी, ठीक है, फिल आता है आपका क्या? इधर लिख देती हूँ, कॉपर्स ग्रंथी, ठीक है, कॉपर्स ग्रंथी, तो इतना नाम आपको पेपर में लिखना पड़ेगा, और ऐसा प्रोचट बनाना पड़ेगा, कि जननतंत्री के दो भाग, प्रात्मिक जनननंग, दित्यक जनननंग, ठीक है, व्रिषन हो गया, दि युरेथ्रा में बाहर नहीं करता है इसको यहां नहीं रिखोगे तो भी चलेगा आगे एक्स्प्रेइन करोगे तो आप लिख सकते हो ठीक चलिए अब यह होगा आपका फ्लोग चार्ट खतम अब आते हैं हम डायग्रम की बात करते हैं तो अब आपका जो डायग्रम है आपक कुछ ऐसा ही बनाना है तो सबसे पहले हम बात करेंगे क्या जिसका हमने पहला बात क्या किया पुरुष्ट में निर्मान करता है अप ये चीज़ लिखोगे तो यह इसी वरिशन के अनुप्रस्त कुछ कार्ट की हम बात करते हैं कि क्या के चीज़ आपको लिख रही है तो पर आप लिख दो भई एक ऐसे डायग्रम बोनेटेटे यहां पर देखो यहां हम एक ऐसे वृशन की डायग्रम में बना देते हैं 또 हूता है इसे पहले यह कि बिशन जो होता है आपको टैस्ट चोहा उता है दोहरी छिल्ली से दबल इस तर से यह घिरी हुई संरचना होती है ठीक है व्रिशन जो होता है अभी हम रिशन की ही बात कर रहे हैं व्रिशन ठीक है तो व्रिशन के बारे में आ गया तीन नमबर का तो क्या लिखोगे तो व्रिशन जो होता है द्वी स्तरी संयोजी उत्तक से घिरी जिल्लिया होती है ठीक है यह में तुनिका वेजिन एलिस कहते हैं यहां पर मैं ऐसा बना देती हूं पहले फिर आपको बताती हूं ठीक है चलिए आगे यह हमने बना दिया कुछ इस तरीके का इस तर अंदर का और यह हमने अंदर फिर यह पार्ट फिर यह पार्ट फिर यह पार्ट फिर यह पार्ट हमने बना यहां से भी यहां से भी ऐसा हम बना देते हैं सुक्र जरक नली का यह हो गया सुक्र जरक नली का आगे चल करके किसमें चल जाएगा सुक्र वाहिका में ठीक है फेस पर वाहिका से अभी जो बोर्ड रही हूं आपको समझ नहीं आ रहा होगा अभी समझो के सब कुछ समझने वाले हो ठीक फिर आगे चल के यह ऊपर चला जाता है अब देखते जाते हैं क्या के हमने बात की हो उसके बारे में के ऐसा हम बना देते हैं तो आपको समझ आ जाएगा ठीक है यह हमने बनाया अच्छा अब क्या बना रही हुआ अब यह जो सोच रहो पहले सुन लो भई मैं क्या बना रही हूं यहाँ यहाँ देखो मैं क्या के चीज़े बनाई हूँ सबसे पहले हमने व्रिशन की बात की जो विशन जो होता है दो इस तरों से घीरा होता है बाहर का जो लेयर कहलाता है जिसको हम कहते हैं क्या इसको हम कहते हैं त्यूनिका ट्यूनिका वेजी वेजी नेलिस कहते हैं ठीक है त्यूनिका वेजी नेलिस हो गया अंदर का जो भाग है जिसको हम कहते हैं क्या ट्यूनिक तिनिका वरेजेनि का है लबू जीनिया कहते हैं ठीक है? त्यूरीका के बारे में लेंचे टैस्टेस भी एक बाहर से एक लेयर के द्वार्ठा घेरा रहता है रक्षातम काउरन इसको कह सकते है जिसको स्क्रोटम कहते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, ठीक है, यह हो गया आपका बाहर का स्क्रोटम क्या करते हैं, इसको रक्षा करने का कारिक करते हैं, ठीक है, आगे चलते हैं, स्क्रोटम हो गया, टेस्ट इसको क्या है, सुरक्षा प्रदान कर रहा है, टे कहती है सिलोमिक द्रव कहती है दोनों के बीच में भरा होता है सिलोमिक द्रव भरा होता है इस सिलोमिक द्रव को सिलोमिक द्रव जो भरा होता है यह क्या कारे करता है इनको बाहरी आगातों से रक्षा करने का कारे करता है ठीक है इसको प्रोटेक्ट करता है सिलोमिक द्रव क् बहारी आगातों से रक्षा करने का कारे करता है कि इसको टेस्टिस को रक्षा करेगा मेरे को थोड़ी करेगा ठेस्टिस को करेगा ठीक है चलिए आगे देखें क्या अब देखें क्या कि ये जो आपका ट्यूनी का एलबू जीनिया है अंदर से ये मोटी एक परत होती है और आगे चल कर ये क्या करता है सैप्टम का निर्मान करते देखो ये ट्यूनी का एलबो जीनिया जो होता है अंदर धस करके अंदर धस कर एक पटिका का निर्मान देखरो यहां पर एक अलग अलग पटिका बनी है कि नहीं ये ठीक है अंदर धस कर एक पटिका का इस तरीके से न साफ देता है इसको कितना पिंड़क बात करी मैं two fifty धाइसौ व्रिशनीय ताइसो व्रृष्णी पिंडग को क्या बोलते है व्रृष्णी पिंडग केहते हैं टेवनी का अल्ब जीनिया अंदर मोटी परत होती है और ये पत्तिका का निर्मान करती है और ये धाइशो कमपार्टमेंट में इसको बात देती है इस धाइशो पिंडग जो ये पिंडग बटा हुआ है इसी को हम कहते हैं व्रेशनिय पिंडग कहते हैं क्या कहते हैं इसको व्रेशनिय पिंडग कहते हैं ठीक है चु सकते हो उतना मैं पूरा चीज बताने वाली हो ठीक है पूरा डीटेल में बता हूंगे तो उसके लिए आपको application मेरा देखना पड़ेगा उसमें जाना पड़ेगा वहां से आपको पूरा इक चीज़ में बारिक से बता हैं उसको भी आप देख सकते हो ठीक है तो वह ज्यादा पिंडग से धाईसों से जादा नहीं रहेगा याद रखना विश्णी पिंडग से दो से तीन ठीक है यहाँ पर लिख देती हूं क्या दो से तीन सेमनी फेरस ट्यों भी उस यानि कि सुक्रजन नलीका यहाँ पर लिख देती हूं सुक्रजन नलीका जो है नलीका यहाँ पर द और सुक्रजन नलीका से ही, सुक्रजन नलीका से ही किसका निर्मान होता है बिटा, यही पर याद रखना किसका, इसी में होता है, सुक्राणू का निर्मान होता है, ध्यान देना, एक एक चीज़ बता रहे हो, बारिकी से, डाइश्वा विष्णी पिंडग, ठीक है, शुक्रवाहक नलीका में खुल जाता है ठीक है ध्यान देना ये कुछ और ही है जितना भी मैं नाम बोलते जाओंगी ये कुंडलित नलीका ही होती है और कुंडलित नलीका आगे चल करके खुलती जाती है बस नलीका ही है नाम चेंज हो गया है वो कहां करके खुली वो आगे क यहां खुली बस इतना ही देगा आपको ठीक है तो मेन काम टेस्टिस का है सुक्राणों का निमान पर इतनी चीजों को ध्यान देना है अब सुक्रवाहक नलिका में आगे आगे ओपन होगा फिर सुक्रवाहक से आगे चल कर कहां चल जाएगा यह आगे कहां खुलेगा अधिव रिशन में सुक्राणों जो बनते जाएगा यह यहां खुलेगा और इसके बाद अधिव रिशन जो होता है यह आगे चल करके यह तीन भागों में डिवाइड़ अभी बताऊंगी कौन कौन सा ठीक है अधिव रिशन जो होता है तीन भागों में डिवाइड़ होत कि अधिय ए चल कर यह उप्र का स्ट्रॉक्ट्टर बनाई हूं इस सी dieser को हम कहें था से सफ सफ व्एमाईणी क्यम रोगी।च्वाहिन उत्राइब कि वथ्पॉटरणी के व्वe तक कुंडलित पढ़ रहे थे थोड़ी से सीधी नलीका है बना लेती सीधा नलीका ठीक है तो आगे चल कर जो यह वला डाइग्रम देख रहे हो यही है एक वरिशन का डाइग्राम ठीक है अब याद रखना यह जो अंदर का विश्टी पिंडक का जो बात भी हम कर रहे थे ज रहा चर्ड को हम अंतराली इसको हम क्या बोलते है अंतराली अंतराली स्थान या Karen कहती है और इस्राली on के नाम से भी जाना जाता है याद रखना लेडिंग सेल के भी नाम से जाना जाता है अंत्राली स्थान के नाम से भी जाना जाता है अब अंत्राली स्थान पर ही एक हार्मोन का जो जिसको हम कहती है टेस्टो इस्टी रॉन हार्मोन का सिक्रेशन होता है ठीक है तो टेस्टो इ दीत्यक लैंगिक लक्षन यानि कि पुर्सों में दीत्यक लैंगिक लक्षन को प्रेरीत करता है जिसे आवाज का भारी होना बाल आना ठीक है जांगों में बाल आना ठीक है तो ये सारे जो बाल जो शरीर में आ रहे हैं या फिर हम बात करें आवाज का भारी होना तो ये सारे कहां अंत्राली स्थान पर जो कि सुक्राणों को क्या करेगा टेस्टिस्टोन पोश्ट आपको ग्रोध करने का भी कारिक करता है ठीक है आगे देखिए यह आपके व्रिशन का कार है व्रिशन के बारे में पूछा डायागराम बना के इतनी चीजे इसके बारे में आपको पड़ेगा तो इसमें क्या के चीजे दिखाई दे रही है व्रिशन के बारे में अभी हमने बात कर ली तो व्रिशन में ही क्या हुआ सुक्राणों का निर्मान इसलिए उसको प्रात्मिक लैंगिक अंग कहते हैं बनने के बाद वह रैटिटेस्टिस में चला जाएगा आग यह चला जाएगा वासर डिफ्रेंशिया में चले जाएगा वासर डिफ्रेंश में ठीक है और वासर डिफ्रेंश से कहां चले जाएगा आपका सैमिनल वैसिकल पी ग्लैंड होता है आगे चलके सुक्रासा में सुक्रासा है तो और यहां से यह कहां चलेगा यूरेथ्रा में जाएगा ठीक है यह में अगया सुकराणू यहां बना यहां ब्लैडर में ठैन उसके बाद दिरोच्व चला जाएगा युरेट्रा से यह बहर निकल जाएगी पूरा भग पैनिस कहलाता है ध्यान रखेंगे ठीक है क्या किया चीजह अच्छा यह चीज़े डाग्राम बनाने में तीसरा कॉपस ग्लैन के बारे में हम पढ़ने वाले हैं ठीक है तो इन इतनी चीजों को देखना और उसके बाद हमने देख लिए व्रिशन में वह बना आगे चल के खुलेगा आगे चल एक नलीका में वह बाहर निकल जाता है युरेत्रा के द्वारस उक्राणू ठीक है अब हम बात करेंगे इन ग्रंथियों का क्योंकि यह पूछा गया कोशन है तो ग्रंथी के बारे में देखें कि यह ग्रंथी क्या कारी करती है यह ग्रंथी का कारी क्या है यासे तो इस दोनों के बारे में एक ही साथ पेपर में ज्यादा आता है और इसके बारे में हम बात क सब एक एक चीज के बारे में आपको लिखना पड़ेगा चले देखते हैं तो अब इसके ग्रंथी के बारे में देखोगे थोड़ा से इसके बारे हम बात कर लेते हैं तो सबसे पहले आते हैं सेमिनल वैसिकल के बारे में तो सेमिनल वैसिकल भी क्या है एक ग्रंथी होती है और सेमिनल वैसिकल जो होता है छारी तरल प्रदवे ठीक है कौन सा छारी तरल प्रदवे का सिक्रीशन करता है सेमिनल वैसिकल जो की वीरे का 80% भाग बनाता है ठीक है इ तो पूछेगा वीरी का 80% भाग कौन बना रहा है सेमिनल वैसिकल से सिक्रिट होने वाला द्रव जो है ठीक है छारी होता है छारी है शुक्र द्रव है ठीक है तो ये क्या होगे आपका सेमिनल वैसिकल का होगे सेमिनल वैसिकल का कारी क्या है प्रोस्टेट ग्लेंड जो होता है जली दूधिया द्रव का सिक्रिशन करता है ये छारी का करता है और ये जली दूधिया द्रव का सिक्रिशन करता है ये वीरिका 20% भाग बनाता है ठीक है ये 80% और ये 20% का भाग बनाता है एक चीज और याद रखेंगे नर में ही फ्रक्टोस जो है पाया जाता है ठीक है नर में फ्रक्टोस पाया जाता है जब रेप होता है किसी लड़की का ठीक तो रेप में क्या चेक करते हैं फ्रक्टोस चेक करते हैं क्यों क्योंकि लड़कियों में बिलकुल नहीं पाया जाते सिर्फ और से पॉर्षों में पाय जाता है तो फ्रक्टोस को ही चेक किया जाता है ठीक है फ्रक्टोस की उपस्थिति को तो ये होगया आपका प्रोस्टर ग्लैंड एंस सेमिनल वैसिकल, लास्ट आते हैं कॉपर्स ग्लैंड की अगर मैं बात करू, तो कॉपर्स ग्लैंड से आपको लिखना पड़ेगा14 के बारे अपको लिखना पड़ेगा question कहा है, ग्रंथी के बारे में पूछा जाता है, तो ग्रंथी के बारे में आप लिख सकते हैं वहाँ पर, ऐसा एक एक लाइन से, ठीक, अब एक चीज और याद रखेंगे, जब मैंने कहा था क्या ये वाला diagram देखिए, थोड़ा सा दिखाई देती है, और इस गोल अकार की जब सलचना को ध्यान से देखोगी, ये कट गया, मैंने गाट दिया और गोल अकार की सलचना दिखाई देती है, तो यहाँ पर जब सुक्रजन नलिका को काटोगे तो ये दो टाइप की कोशी का निर्मित करती है, पहली जो कोशी का निर्मित करती है, जिसको हम कहते हैं सुक्रजन कोशी का कहते हैं क्या कहते हैं उसको? सुक्रजन कोशी का कहते हैं दूसरे को हम क्या कहते हैं इसी की मैं बात करे हूँ, यही ट्यूब कोशिका कहते हैं अब ध्यान देना सुक्रजन जो कोशिका होता है सुक्रजन कोशिका जो होता है सुक्राणू का निर्मान करता है यही सुक्राणू का निर्मान करता है ठीक है थोड़ा ध्यान देना मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ यह जो आपका सुक्रजन कोशिका है किस का निर्मान कर रहा है सुक्राणू का निर्मान करता है लेकिन जो सर्टोली कोशिका होता है सर्टोली कोशिका इस सिक्राणू को मतब विक्सित हो रहे सुक्राणू को पोशन प्रदान करता है कौन सर्टोली कोशिका का काम क्या है पोशन प्रदान करना किसको शुक्राणू को ठीक है तो ये चीज़े आपको याद रखनी पड़ेगी ये क्या भाई साब ये है आगे रेटे टेस्टिस थोड़ा ध्यान देना जब मैंने कहा सुक्रजन आगे नलीका निकलेगी तो सबसे पहले यहीं खुलेगी बीच का भाग यानि कि रेटे टेस्टिस में ये भी बाहर निकल जाएगा तो ये पूरे भाग को पैनिस कहते हैं तो ये पूरे भाग को पैनिस कहते हैं ठीक है शिष्न ठीक है शिष्न कहते हैं और ये बागल का क्या है शिष्न मुंड कहलाता है ठीक है तो इसी के त्रू क्या होता है सुकुरानो बाहर निकल जाता है यूरेत्र के माध्यम से समझ रहा आप λोगों को तो इतनी चीजे आप लोगों को पेपर में पूरी लिखनी ठीक है तो यह अगर मैं original ऐसा डाग्रम दिखा दू 3D में तो यह आपका क्या है कहां गया यह आपका लास्ट यह देखो अभी तक जितनी चीजों की बात की यह वही चीज़े हैं ठीक है अभी हमने किसकी बात की थी यह आपका सुक्रजनली का है ना सुक्रजनली का आगे चल इस तरीकी से यह बहुता है और बनले के बारत यूरीनारी में ब्लेडर से यूरेत्र और यूरेत्र से यह बाहर निकल जाता है ठीक है तो यह आपका पूरा! और ऐसे ही आपको पेपर में बनाना है जैसे कि मैं अभी पिछले में बनाई हुई थी ठीक है पूरा नाम लिखोगे ठीक तो इतना चीजे जो है नर प्रजन तंत्रे में सफिसेंट है लिखने के लिए पांच अंक आपको कहीं नहीं गया है सिर्फ रिवाइस कर रहे हो पूर ऐसे कमेंट करेंगे तो कमेंट में और जाद च्छे से मैं क्या करूंगी आम कुछी बच्चे को यह को जो है आप लोगों को समझ आ रहा है कि कोई भी दिक्कत आ रही है तो आप मुझे कमेंट करेंगे तो मैं उसमें आपका समधार करते जाओंगे तो मुझे इजाज़त देंगे आप मेरे साथ पढ़ते रहेंगे तब तक लिए मुझे जाज़त दी धन्यवाद